नमस्कार साथियों, मैं हूं एडवोकेट अशोक चौधरी। साथियों, आज अपने नए टॉपिक पे बात करेंगे गल्फ में कुवैत से रिलेटेड। हाँ जी साथियों, मैंने पहले भी बोला था कि सीरीज बाय सीरीज अपन स्टार्ट करेंगे। तो कुवैत के कितने प्रकार के वीज़ा होते हैं, कौन से वीज़ा में कैसे क्या प्रोसेस होता है, कितना टाइम लगता है, कितना खर्चा लगता है, टोटली मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। तो देखिए, कुवैत का तीन वीज़ा होते हैं। चलिए अपन शुरुआत करने से पहले मैं बता दूं आपको, कुवैत के तीन वीज़ा होते हैं साथियों। कुवैत में हेडिंग मैंने डाला है कुवैत जॉब इंक्वायरी, ठीक है। कुवैत के तीन वीज़ा हैं, पहले कंपनी का वीज़ा होता है, फिर ये सोन खाद जो आज़ाद वीज़ा जिसको बोलते हैं, ये आज़ाद वीज़ा होता है, उसके बाद ये भी आज़ाद वीज़ा होता है खादम का। तो इस पर अपन नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। आज अपन बात करते हैं कंपनी से रिलेटेड। तो साथियों, कुवैत यूरोप के की तरह का ही एक दूसरी कंट्री ये मान सकते हो, क्योंकि कुवैत में सबसे ज़्यादा वहाँ पे पेट्रोलियम पदार्थ निकलता है। तो कुवैत एकदम बहुत ही ज़्यादा आर्थिक संपन्न कंट्री है और वहाँ पे उसका सिक्का भी बहुत ज़्यादा भारी है। अगर साथियों ये देखिए, भाव यहाँ पे मैंने लिखा है, एक दिनार का मतलब है एक दिनार का दो दो सौ चौबीस या पच्चीस रुपये वहाँ पे एक दिनार का बनता है। तो बहुत ही अच्छा वहाँ पे मतलब जॉब भी अच्छे हैं और सैलरी भी वहाँ पे बहुत बेस्ट मिलती है। लेकिन दिक्कत ये आती है कि कुवैत के वीज़ा बहुत कम निकलते हैं, वैकेंसीज बहुत कम है कंट्री छोटा होने की वजह से। तो चलिए अपन आज शुरुआत करते हैं। कुछ हमारे इधर राजस्थान में बहुत ज़्यादा लोग कुवैत रहते हैं और मेरे सर्कल में भी बहुत ज़्यादा लोग कुवैत रहते हैं, तो मुझे इसका अच्छी तरह से नॉलेज है। तो मैं आप लोगों को साथ एक्सप्लेन कर दूं ताकि आप अगर बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं सर कुवैत से रिलेटेड, अगर आप जाना चाहें तो आपको किस प्रोसेस से कैसे गुजरना पड़ेगा, ताकि आप जब भी जाएँ तो आपके साथ चीटिंग और धोखाधड़ी आप ना हो सके। तो साथियों शुरुआत करते हैं कंपनी से। तो पहले अपन कंपनी की बात करेंगे कि क्योंकि कुवैत की कंपनियों के जॉब आते हैं। आज ये वीज़ा तो बहुत कम निकलते हैं, इतना निकलते नहीं, कॉस्टली भी पड़ते हैं। तो कंपनियों में बात करेंगे, कंपनी का पहले वहाँ से वैकेंसीज आती है मैन पावर के पास में, ठीक है साथियों। मैन पावर के पास में कंपनियों की वैकेंसीज आती है, उसके बाद में उसका इंटरव्यू होता है। इंटरव्यू जैसे अलग अलग क्षेत्र में होता है, दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, राजस्थान, जहाँ पर भी मैन पावर होते हैं उनके पास वैकेंसीज आती हैं, सौ पचास, डेढ़ सौ, दो सौ, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड और भी बहुत सारे जॉब आते हैं, ठीक है। तो मैं बात करूंगा लगभग कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड ही है, उनसे रिलेटेड बात करेंगे। इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू में जो बंदा सिलेक्शन हो जाता है, बाकायदा फेस टू फेस इंटरव्यू होता है, क्लाइंट आता है वगैरह वगैरह, वो प्रोसेस सब होता है, ठीक है। अगर यहाँ पे इंटरव्यू में बंदा पास हो जाता है, इसके बाद में आपका मेडिकल होता है, ठीक है साथियों। नॉर्मल मेडिकल आपका करवाना होता है। नॉर्मल मेडिकल के बाद में आपका वीज़ा नंबर आता है। मलेशिया की तरह नहीं होता, कुवैत का सिस्टम है। तो इसमें आपका एक वीज़ा नंबर आता है। वीज़ा नंबर आने के बाद ये फाइनल हो जाता है कि भाई आपका वीज़ा आ जाएगा, ठीक है। तो उससे पहले आपको गम का मेडिकल करवाना पड़ता है। गम का मेडिकल होता है जैसे स्टेट लेवल पे मेडिकल होता है, हमारे राजस्थान में जयपुर होता है या दिल्ली होता है, या फिर अलग अलग जो स्टेट लेवल है ना वहीं पे मेडिकल होता है, बाकी हर जगह इसका मेडिकल नहीं होता। बीच में और भी कुछ प्रोसेस चेंज हुए थे, उसका मैं अलग से वीडियो डाल दूंगा। मेडिकल साथियों इसकी फीस है पाँच हज़ार रुपये। पाँच हज़ार रुपये आपका मेडिकल आपको गम का करवानी पड़ेगी। इसके बाद गम का मेडिकल करवा के रिपोर्ट अपने को सबमिट करनी होती है जिस एजेंसी के थ्रू अपन करवाना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद वीज़ा प्रोसेस होता है। दूसरी बात इसमें दिक्कत ये आती है साथियों, कुवैत का वीज़ा प्रोसेस बहुत लेट चलता है, ठीक है। कम से कम मेरा मानना है कि तीन से चार महीने आराम से लग जाते हैं।
कुवैत का प्रोसेस बहुत ही हार्डली है, वीज़ा बहुत कम निकलते हैं, तो तीन से चार महीना इसमें प्रोसेस में अपने को देना पड़ता है। वीज़ा आने के बाद में इमिग्रेशन होता है, पीसीसी होती है, ठीक है, तो इसमें थोड़ा टाइम लग जाता है। ये मान के चलिए चार से छः महीने तक भी लोगों के लग जाते हैं, ठीक है साथियों। ये होने के बाद में बंदा पहुंच जाता है, वीज़ा वगैरह लग के, टिकट वगैरह लग के कुवैत पहुंच जाता है। तो वहाँ पे कंपनियों का सिस्टम ठीक है, गल्फ में रहना और खाना कंपनी देती है, ये उसमें नो डाउट, रहना प्लस खाना कंपनी आराम से दे देती है। सैलरी की बात करें तो सैलरी साथियों कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड मैं अभी आपको बता रहा हूँ, अलग जो भी जॉब होती है उनके अलग से अपन वीडियो बनाएंगे। कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड लेबर की जैसे अस्सी रुपये, सत्तर दिनार या नब्बे दिनार तक मिलता है, और जो ट्रेडमैन होते हैं उसका अस्सी दिनार से लेके एक एक सौ तीस दिनार तक इसमें सैलरी मिल सकती है। यानी कम से कम बंदा पच्चीस तीस हज़ार तो लेबर में आराम से कमा सकता है, ज़्यादा चालीस भी कमा ले तो तीस चालीस हज़ार रुपये कुवैत में अच्छी तरीके से बंदा आराम से कमा सकता है। तो साथियों ये मैंने आपको कुछ थोड़ा सा एकदम शॉर्टली तरीके से बताया है कुवैत से रिलेटेड। इसका खर्चा मैं बता दूं साथियों, नौ नंबर पॉइंट में अगर आप कुवैत जाना चाहते हो तो मेरे हिसाब से लगभग कंपनी में अगर जाते हो तो अस्सी हज़ार में, अस्सी हज़ार के अंडर अंडर आपको कुवैत का वीज़ा कंपनी का मिल सकता है दो साल का, ठीक है साथियों। ये कुवैत से कंपनी में जो भी जॉब होता है उससे रिलेटेड मैंने इंक्वायरी दी है। फिर भी आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करें, मैं आपको आंसर देने की कोशिश करूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करें, अन्य लोगों को जो कुवैत जाना चाहते हैं उनको भी ये वीडियो काम आ सके। चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें, हर रोज़ आने वाले टॉपिक पर ऐसे वीडियो मैं बनाता रहता हूँ जिससे आपको सही जानकारी, सही मोटिवेशन मिल सके, जिससे आपके साथ धोखाधड़ी का शिकार होने से बच सके। जय हिंद, वंदे मातरम।